जय हिंद साथियों, नमस्कार, कैसे हैं आप सभी? स्वागत है आपका अपने परिवार में। जैसा कि आप देख रहे हैं सीकर चलो आंदोलन क्या है, तो यह भी जरूरी है क्योंकि समय समय पर जो युवा साथी हैं जो अपने हक की अगर मांग रखते हैं और अगर वो मांग जायज हो तो वहां जाना भी चाहिए। इसके साथ ही दोनों बात मैं आपके साथ करूंगा। एक मंत्री साहब ने, मंत्री ने सीएम को लिखा एसआई भर्ती रद्द करें, दोबारा आयोजित करें। डॉक्टर किरोड़ी लाल मीणा, राजस्थान को एक ही लाल, बाबा किरोड़ी लाल, ठीक है, इन्होंने ये पत्र लिखा एसआई भर्ती को लेकर। जब इन्होंने लिखा है तो बाकी और विधायक क्या कर रहे हैं, बाकी और सांसद क्या कर रहे हैं, उनका कोई जवाब नहीं। ऐसा ही जब ये आंदोलन हो रहा है, इसके ऊपर भी बोलने वाले कोई और विधायक नहीं, कोई सांसद नहीं। आखिर ये युवा पीढ़ी चुनावों के समय उनके साथ घूमती है, उनके साथ जा जाकर दिन रात मेहनत करती है, और आज अपने हक की बात आई तो उनसे जाकर सवाल नहीं कर पाती, उनसे जाकर उनको अपने साथ नहीं ले पाती। आप लोगों ने जिनको वोट दिया, आप लोगों ने जिसको चुना पांच सालों के लिए कि आपके क्षेत्र में या आपके ऊपर अगर कोई भी अन्याय या अत्याचार होता है तो वह आपकी आवाज जो है विधानसभा में बनकर गूंजे। क्या कोई एक एमएलए नहीं चुना आपने अच्छा? क्या कोई एक सांसद नहीं चुना आपने अच्छा? पश्चिमी राजस्थान, वहां से क्रांति आती है, बहुत सारे युवा जयपुर पहुंचते हैं, लेकिन अनुमति न होने के कारण उन्हें तितर बितर कर दिया गया। दोबारा फिर प्रयास किया गया हनुमान किसान के द्वारा, जब ये 50% महिला आरक्षण की बात हुई तो वहां कुछ युवा ही नहीं पहुंच पाए। आज फिर दोबारा इसके लिए अनुमति मिली है सीकर जिले में। वहां पर कुछ युवा साथी हैं, उन सबने ये कहा है कि सर हम यहाँ आंदोलन कर रहे हैं और आप वीडियो बनाएं ताकि जो राजस्थान का जो युवा वर्ग आपसे जुड़ा हुआ है, जो रीट की तैयारी कर रहा है या ग्रेड थर्ड की तैयारी कर रहा है, जिसमें फर्स्ट लेवल वाले जो बीएसटीसी के विद्यार्थी हैं उनके साथ जो एक अचानक लागू कर दिया गया, जो उनकी मानसिक स्थिति को सही नहीं कर पा रहा है, वो खून से लेटर लिख रहे हैं, वो बहुत ज्यादा दुखी हो रखे हैं क्योंकि वो मेरे साथ व्हाट्सएप पर जुड़े हुए हैं। लड़कियां कह सकती है कि आप लड़कों का पक्ष क्यों ले रहे हैं, हमें तो इतने सालों बाद इतना आरक्षण मिला। आपकी बात सही है, हर चीज को लागू करने के लिए समय दिया जाना चाहिए। जिन्होंने इस साल बीएसटीसी की, उनकी उम्मीद है कि वो कैसे भी करके नौकरी लगे, कैसे भी करके वह अपना घर का जो है जीवन यापन अच्छे से कर पाए। एक माँ एक बाप की आस है, एक बहन को आस है कि उसका भाई नौकरी लगे, एक पत्नी को आस है कि उसका पति नौकरी लगे, तो वो आस जो है वो टूटती हुई नजर आ रही है इन युवाओं की। तो आप लोगों को भी साथ देना चाहिए थोड़ा सा कि हाँ जो है वहां तक हम चले। बाकी मैंने देखा कि महिला एसआई की भर्ती थी, बहुत मैसेज, मैं आज फिर दोबारा कह रहा हूं, ये मैं दस बार बोल चुका हूं, एक भी लड़के ने वीडियो बनाकर नहीं कहा कि महिला एसआई भर्ती जो है वो आनी चाहिए।
एक भी लड़की जो है कोई ग्रुप नहीं बना पाई जिसमें कोई सौ या पांच सौ राजस्थान की लड़कियां जुड़े और वह ये कहे कि हम लेटर लिख रहे हैं या सीएम को भेज रहे हैं, कुछ नहीं किया। जबकि मुझे ये पता है कि जब हमने बेस ऑफलाइन शुरू किया तो उसमें बहुत सारी लड़कियां आई, तारानगर शुरू किया वहां पर भी बहुत सारी लड़कियां आई, ऑनलाइन में भी बहुत लड़कियों ने कोर्स खरीदा, पर वो चुप हो गई, अपने हक के लिए नहीं बोल पाई। और हम कहावत और कहानी सुनते हैं कि खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी, या चुंडावत मांगे सेनानी सरकार दियो शतरानी। ये राजस्थान की वो भूमि है जहां वीरांगनाएं और वीरों की भूमि, जिसे हम शक्ति और भक्ति के नाम से जानते हैं, उस राजस्थान में अपने हक के लिए हम नहीं बोल पा रहे। और कोई भी युवा विधायक, वृद्ध विधायक आपने जिसको चुना, वह आपकी मांग ही नहीं लिख रहा है, वो आगे भेज ही नहीं रहा है। बहुत सारे ऐसे एमएलएज हैं, उनको अपने ट्विटर अकाउंट है, वहां पर लिखना चाहिए कि जो क्राइम बढ़ रहा है, महिलाएं बाल अपराध, उसके लिए वीडियो बनाकर डालना चाहिए, या ये सीकर 50% महिला आरक्षण है तो इनमें इन युवाओं का साथ देना चाहिए। पढ़ाई छोड़कर ये सड़कों पर है। पहले आपके चुनाव में दिन रात सड़कों पर थे, अब पढ़ाई छोड़कर फिर सड़कों पर है। कल को कोई टंकी पर चढ़ेगा, कोई भगवान ना करे कोई अनहोनी हो, कोई आत्महत्या जैसे प्रयास करे, जिम्मेवार कौन होगा? कोई नहीं। दो दिन धरना होता है, फिर उठा दिया जाता है, फिर बात भूल जाते हैं। हम हर बात भूल गए, जैसे मेवाराम जैन के वीडियो वायरल हुए, हम भूल गए, राम रहीम, आसाराम, रामपाल, सबको भूल गए। ऐसी बहुत सारी और भी घटनाएं हम भूल गए, हमें नहीं दिखता, फिर बाद में वही अच्छा दिखने लग जाता है। क्या होता है कि जब आदमी में गुस्सा होता है तो वह उसको क्या है कि कुछ भी बोल देता है, फिर धीरे धीरे गुस्सा शांत हो जाता है, भूल जाते हैं, छोड़ो रे यार, दिन काटना है। तो ऐसे ही ये आंदोलन भी धीरे धीरे ठंडा हुआ। पहले उग्र रूप था, बहुत सारे नेतागण आए, मांग की, सीएम साहब से मिले, उन्होंने आश्वासन दिया लेकिन पूरा नहीं किया। फिर दोबारा सोचा अनुमति लेकर आंदोलन करेंगे, जगह जगह पर लोग गए भी, एसडीएम को ज्ञापन दिया। प्रत्येक सिर्फ कार्य किसने किया? युवा छात्रों ने, जो पीड़ित छात्र थे उन्होंने किया। उनके साथ मुझे कोई भी नेता नहीं दिखा, चाहे वो राजस्थान यूनिवर्सिटी का नेता हो, चाहे वो जोधपुर यूनिवर्सिटी का नेता हो। और इन युवाओं ने मांग की बार बार कि सर आप मांग करो, लास्ट में मेरे पास आ गए। तो मैंने सोचा चलो ठीक है, कह देते हैं, ये काम हमारा नहीं है, छात्र संघ के जो अध्यक्ष जो नेता है उनका काम है, बेरोजगार संघ के जो अध्यक्ष बने उनका काम है। उनको भी मैसेज कॉल किए, उन्होंने भी कहा सर हम प्रयास कर रहे हैं, लेकिन प्रयास करना और उसका परिणाम आना वो जरूरी है। तो उसके लिए ये सीकर चलो महाआंदोलन रखा गया है। ये तारीख मैं आपको बता देता हूं, चौदह सितंबर को रखा गया है।
और जगह है सीकर। बाकी आपको इसका जो पेज वगैरह है वो मैं आपको टेलीग्राम पर डाल दूंगा, यहाँ पर आप जुड़े रहेंगे तो इससे जुड़ी हुई जानकारी जो भी होगी, जो मुझे लगेगा कि डालनी चाहिए वो आपको डाल दी जाएगी। दूसरा, हम इस पर बात कर ली भी, सभी राजस्थान के युवाओं को कह रहा हूं सब पहुंचे जरूर, और उसका कोई वीडियो भी आता है तो मैं शेयर करता हूं। ये जो लिखा गया एसआई भर्ती रद्द के लिए, इसके लिए भी बहुत सारे जो है वो नहीं कहेंगे, क्योंकि कुछ इसमें जैसे इन्होंने तो सर ने साफ साफ लिखा है कि आठ सौ उनसठ में से पांच सौ फर्जी है, आठ सौ उनसठ में से पांच सौ फर्जी, यानी पचास परसेंट से ज्यादा फर्जी, ये किरोड़ी बाबा कह रहे हैं। अब कोई कहेगा कि इनको क्या पता है, इनको ही तो पता था, तभी तो बड़े बड़े जो है जाल में मगरमच्छ भी फंस गए। और आरपीएससी जैसे सदस्य जब फंस जाते हैं तो आप सोच लीजिए कितनी धांधली हुई होगी। बहुत सारे हैं जो इसके लिए मांग उठाए ना उठाए, जो सही है उनके लिए भी सरकार सोचे और जो गलत है उनके लिए भी सोचे, या जो गिरफ्तार हुए उनकी जो सीट है उनको खाली कर दिया जाए और उनकी जगह जो वेटिंग में रह गए उन सबको शामिल किया जाए, और इसमें उनको भी मौका दिया जाए नई भर्ती निकालकर जिन विद्यार्थियों को ओवर एज के कारण, मेरे कुछ दोस्त हैं किशनगढ़ थाने के अंदर है ओवर एज, कुछ मित्र सवाई माधोपुर पुलिस लाइन में थे, वह अब ओवर एज हो चुके हैं, जिन्होंने छुट्टियां लेकर तैयारी की और वह वंचित रह गए, तो उनको भी अवसर मिलना चाहिए। और अगर सरकार इसमें अच्छा फैसला लेती है तो सात लाख युवाओं को न्याय मिलता है। अब देखते हैं क्या होता है, ये सरकार का निर्णय है। होने को तो ऐसा भी है कि कुछ गिरफ्तारियां होती है, कुछ समय तक हम सोचते हैं कि उनको जेल हो गई, सजा हो गई, साल डेढ़ साल बाद में वही बाहर आ जाते हैं, तो वो पता नहीं चलता, वह वापस अपने हक की लड़ाई लेकर जो है दोबारा ज्वाइनिंग भी कर सकते हैं। तो इसका हमें कुछ भी पता नहीं चलेगा, ये आगे आगे चलती रहेगी प्रक्रिया। तो ये दोनों ही बातें अहम थी, दोनों बातें आपके सामने रखी। आपके क्या विचार हैं इन दोनों ही बातों पर, वह भी कमेंट बॉक्स में आप साझा जरूर करें, और जहां तक हो सके अपने नेताओं से आप जरूर कहें, अगर वो नहीं करते हैं काम तो आप उनके खिलाफ भी आंदोलन कर सकते हैं, क्योंकि अगर आप नहीं बोले तो फिर हमें बोलने से कुछ नहीं होने वाला। ये सोशल मीडिया एक प्लेटफॉर्म है आप लोगों से, आप लोगों तक पहुंचने का। जैसे ऑफलाइन कोचिंग के लिए हम कह देते हैं कि आप जयपुर आइए, ऑनलाइन के लिए मैं कह देता हूं तैयारी कर लो पर आइए, उसी प्रकार आप लोगों को यहां पर भी यही कह सकता हूं भी आप सीकर जाइए, सिर्फ एक जरिया है, उसमें होना जाना मेरी तरफ से कुछ नहीं है। समय मिला तो मैं भी आप लोगों के बीच उपस्थित रहूंगा। वैसे मैंने जो इसके नेतृत्व करता उन सबको बता रखा है कि मेरी जो गाड़ी थी उसका एक्सीडेंट हो रखा था, इस कारण मैं वहां नहीं जा पाऊंगा। ठीक है, बाकी जय हिंद जय भारत। आप जीते, आपकी उम्मीद जीते, सभी को मेरी ओर से बेस्ट ऑफ लक। चौदह सितंबर को आप पहुंचे और छात्र संघ के जो अध्यक्ष हैं, जो बेरोजगार संघ के, मैं उनको भी मैसेज कर दूंगा, वो भी आपके बीच उपस्थित रहेंगे। और आप जो अपने हक की लड़ाई बहुत ही जोश और जुनून के साथ लड़े, कोई भी प्रशासन के विरुद्ध ना जाए। ठीक है, thank you, जय हिंद जय भारत।